तो हेले फ्रेंज यहां पे अब फाइनली एंड फाइनली तीन डिवाइसे में मीवाइ 14 के इंडिया डेवल अपडेट ग्लोबल डेवल अपडेट कमिंग सुन तो फिर यहां पे उन में से एक डिवाइस को अपडेट देखने के लिए मिल चुका है और एक डिवाइस को कब तक मिलेगा और यहां पे आपको और बागी के डिवाइस इसमें कब तक मिलेंगे पूरी इन्फॉमेशन इस वाले वीडियो में एक बार देने वाला हूँ तो वीडियो को शुरू से लेके लास सक देखते रहना और अगर आप इस वाले युटूब प्रकुलया है आप मुझे सुक्ष्क्राइब कर सकते हैं क्योंकि आपको सबसे पहले मेरे चैनलों पर ही देखने के लिए तो यहां पर हम बात करूं है मी 11x प्रो रैडमी 6 10 ब्रो डडमी 710s और चुका है इसके regarding में पूरी वीडियो भी अप्लोड कर चुका हूँ उन वाली वीडियो इसका लिकिस वाली वीडियो की डिस्क्रिप्शन में देखने के लिए मिल जाएगा तो फिर जाकर के चैक आउट कर लेना तो आप बात करते हैं Redmi Note 10 Pro और Redmi Note 10S के तो यहाँ पे Redmi Note 10 Pro यूरोप में 14.50.250 यूरोप स्टेबल अपडेट रिलीस हो चुका है विद फरवरी सेकृरिटी पैच 14.50.150 का भी अपडेट रिलीस हुआ था लेकिन उसमें कुछ बक्स के कारण मेरे हिसाब से अपडेट को यहाँ पे सस्पेंड़ कर दिया गया था लेकिन अब यहाँ पे 14.50.250 यूरोप स्टेबल अपडेट रिलीस हो चुका है और यह हमारे लिए बहुत बड़ी गुर्ड न्यूस भी देखने के लिए मिल जाती है और रेड्मी नोट 10S के लिए भी 14.50.150 ग्लोबल शेवल अपडेट एंडू 13 पर बेश रेडी हो चुका है तो इन दोनों डिवाइस के लिए यह दोनों अपडेट 14.50.150 के अब बहुत जल्द रिलीस होने माले हैं मी 11X, मी 11X Pro में अल्रेडी हो चुका है वीडियो अप्लोड कर चुका हूँ जा करके चेक आउट कर लेना तो फ्रेंस से ही देनी थी छोड़ी सी इन्फोमेशन Redmi Note 10 Pro, Redmi Note 10S, MiUI 14, Global Stable Updates coming soon और Mi 11X, 11X Pro में इंडिया में भी हो चुका है तो यही थी आज की पूरी वीडियो MiUI 14 के Stable Updates के रिगार्डिंग अगर आपको वीडियो चीलोगी तो वीडियो को एक लाइक कर दीजे अगर आप इस वाले YouTube चैनल पहले बारने तो सब्सक्राइब और शियर जरूर से करके जाना क्योंकि ऐसी ही वीडियो आपको सबसे पहले मेरे YouTube चैनल पे देखने के लिए मिलती रहेगी तो फ्रेंस से ही ति आज की पूरी वीडियो MiUI 14 के Stable Updates के रिगार्डिंग अगर आपको सबस्क्राइब आपको सबस्क्राइब